Aspee mister ULV fogger starting problem आ रही है इस मशीन में। तो चलिए खोल कर देखते हैं स्टेप बाय स्टेप क्या प्रॉब्लम आ रही है इस मशीन में। चार स्क्रू इस बैक कवर फिल्टर वाले में आपको मिलेगी, इसमें दो ही स्क्रू लगा हुआ है। तो चलिए फटाफट से स्क्रू ड्राइवर से हम खोल कर चेक करते हैं। स्टार्ट ना होने का बहुत सारी रीज़न हो सकती है। मोटर जला हुआ हो सकता है, तार कहीं कटा हुआ हो सकता है, कार्बन जला हुआ हो सकता है। तो ये देखिए मोटर का आधा ही सामान इस मशीन में है। इसका जो बैक कवर है और फ़ैन है वो है ही नहीं इस मशीन में। इस मोटर में जो भी स्पेयर पार्ट्स नहीं है उसे मैं नया लगाऊंगा। तो बने रहें वीडियो में और लास्ट तक वॉच करते रहें। वीडियो को आप पूरा देखें क्या क्या मैं इसमें अभी लगाऊंगा। और कार्बन भी मैं खोल कर चेक करूंगा। इसका कार्बन तो कटा हुआ नहीं है, कार्बन भी मैं खोल कर अभी चेक करूंगा। जितना भी वायर लगा हुआ था सभी को मैंने खोल कर निकाल लिया है बाहर मोटर। अब मैं आपको कार्बन खोल कर भी दिखाऊंगा। तो चलिए मैं कार्बन आपको दिखाता हूं खोल कर। अभी स्टार वाले रेंज से हम स्क्रू को खोल लेंगे पिलास की मदद से। स्टार वाले जो रेंच है उसे आप सात नंबर रेंच लगाकर भी खोल सकते हैं, इसे ये खुल जाएगा। और ये हमारा स्क्रू खुल चुका है। उसके बाद आप नाइफ़ लें पतला सा और दोनों को फैलाकर दोनों वायर को बाहर निकाल लें दोनों तरफ से। और ये देखिए कार्बन का क्या हालत है, कार्बन काफ़ी घिस चुका है। तो हम यहाँ पर नया कार्बन लगाने वाले हैं, दो पीस। सेकंड वाले, दूसरे वाले मैं आपको खोल कर अभी दिखाता हूँ वो कैसा है। स्क्रू इसका भी मैंने खोल लिया है और यहाँ पर आपको नाइफ से दोनों वायर को अलग कर लेना है। अलग करने के बाद ही आपका कार्बन बाहर आएगा। तो जैसा कि देख रहे हैं ये भी कार्बन हमारा कटा हुआ है, बहुत छोटा हो गया है। तो इसे भी हम नया लगाएंगे। देखिए कार्बन का क्या हालत हुआ है, जैसा कि देख पा रहे हैं आप। मोटर के चारों ओर मैं आपको घुमाकर दिखा देता हूँ। इसकी वायरिंग जो है वो बिल्कुल सही है। मोटर का जितना भी तार है वो सही है, जला हुआ नहीं है। तो ये है हमारे पास नया दो कार्बन, इस मशीन में मैं लगाने वाला हूँ अभी। देखिए काफ़ी लंबा है, इसका जो कार्बन है वो काफ़ी लंबा है। तो दोनों को लगाने से पहले हम क्या करेंगे, एक सीरीज पेपर को लेंगे और लेकर हम ये जो कार्बन है मोटर का इसे हम थोड़ा साफ़ कर लेंगे। मोटर का जो कार्बन है इसे हम रगड़ रगड़ कर साफ़ कर लेंगे। बिल्कुल क्लीन होना चाहिए ये, इसमें कार्बन रहेगा तो ये स्टार्ट नहीं होगा। तो कार्बन हमारा साफ़ हो चुका है। अब हम कार्बन को लगा देंगे। कार्बन को जब भी लगाएं आप पहले स्क्रू को टाइट कर लें स्टार वाले रेंज से, उसके बाद आप तार को ही जोड़ जोड़ दें। स्क्रू को पहले आप अच्छे से फंसा लें, फंसाने के बाद ही आप स्टार वाले रेंज से टाइट करें।
और जब टाइट हो जाए उसके बाद आपको दोनों तरफ से वायर को इस क्लिप में लगा देना है। लगाने के बाद आपको प्लास से उसको दाब के टाइट कर देना है, ढीला नहीं रखना है उसको, नहीं तो स्पार्क करेगा वो। बिल्कुल टाइट होना चाहिए दोनों तरफ से दोनों वायर। यहाँ पर हमने एक कार्बन को टाइट कर लिया है और पिलास से सबको वायर को हमने टाइट कर लिया है। अब ये दूसरा कार्बन को हम लगाएंगे ठीक उसी तरह पहले लगाएंगे, उसके बाद हम स्क्रू को टाइट करेंगे। आपके पास है पेड़ काटने वाली मशीन चेनसो और वो मशीन स्टार्ट नहीं हो रही है या स्टार्ट होते ही रेस हो जा रही है। जो भी प्रॉब्लम है आपका, हमारे ऑल वीडियो पे जाकर आप चेक कर सकते हैं। वहाँ पर आपको ब्रूस कटर रिपेयरिंग मिलेगा, लॉन मूवर का रिपेयरिंग मिलेगा, फॉगिंग मशीन का रिपेयरिंग मिलेगा, आपको power tiller, power weeder, sanitizer machine का, जितने भी एग्रीकल्चर से जुड़ी मशीन है सभी तरह का रिपेयरिंग मैं करता हूँ और सभी तरह का वीडियो का रिपेयरिंग आपको मिल जाएगा हमारे चैनल पर, जाकर चेक करें। दोनों कार्बन हमारा लग चुका है। अब हम इस नट को खोलेंगे, तेरह नंबर नट को खोल के बाहर निकालेंगे। इसके बाद दो वाशर मिलेगा, हॉल वाले वाशर को अंदर से निकाल लें और ये वाशर जो आप देख रहे हैं इसे फिर से लगा देना है और एक वाशर लगाना है आपको अंदर से। इसके बाद आपको इस फैन को ऊपर से ऐसे लगा देना है। इसके बाद आपको एक वॉशर को ऊपर से देकर और नट को टाइट कर देना है। यहाँ पर नट को आपको फुल टाइट मार देना है गोटी रेंच से। तेरह नंबर का गोटी रेंच लेकर आपको फुल टाइट कर देना है। रेंच के मदद से चार पांच बार यहाँ पर ठोक कर मैं नट को टाइट कर लूँगा, फुल टाइट, बिल्कुल टाइट कर लेना है आपको। और ये हाथ से धीरे धीरे घूमेगा। तो स्विच यहाँ पर आप देख रहे हैं, मैं आपको दिखा रहा हूँ, स्विच भी इसका ऑन ऑफ का जो स्विच है वो डैमेज हो, हो चुका है। तो यहाँ पर मैं स्विच भी चेंज करने वाला हूँ, एक नया स्विच लगाऊंगा। अंदर से वायर को उठा लिया है बाहर और इसके बाद स्क्रू ड्राइवर की मदद से, स्मॉल स्क्रू ड्राइवर की मदद से हम स्विच को निकाल लिए हैं बाहर। तो जैसा कि देख रहे हैं स्विच ख़राब है, काम ही नहीं कर रहा है, एक तरफ का काम नहीं कर रहा है। तो यहाँ पे हमारे पास है एक नया स्विच ऑन ऑफ का। तो ये देखिए काफ़ी अच्छा वर्क कर रहा है। तो इसे हम लगाएंगे अभी और लगाकर मशीन को स्टार्ट करके भी दिखाएंगे आपको। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, ऑल वाले ऑप्शन पे क्लिक करके नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो डालूं आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। ऑन ऑफ स्विच को हमने लगा दिया है, काफ़ी अच्छा वर्क कर रहा है। तो यहाँ पर प्लास की मदद से हम वायर को नीचे की ओर खींच लेंगे ताकि हमारा स्विच अच्छे से बैठ पाए।
यहाँ पर रेड और येलो वायर को हम अच्छे से जोड़ लेंगे और जोड़ने के बाद हम एक टाइटर लगाकर तार को टाइट कर देंगे ताकि ये खुले ना। टाइटर लगाने के बाद प्लास लेकर हम टाइटर को और टाइट कर लेंगे दाब कर। दोनों कार्बन का कनेक्शन को हम ज्वाइंट कर लेंगे, दोनों क्लिप को हम लगा लेंगे दोनों तरफ से। उसके बाद हम मोटर को लगाएंगे और मशीन स्टार्ट करेंगे। ये कार्बन का सेकंड कनेक्शन है तो इसे भी हम अच्छे से लगा लेंगे, क्लिप को टाइट कर लेंगे। और यहाँ पर रबड़ पैकिंग को हम लगा लेंगे, अंदर की ओर लगा लेंगे मोटर की ओर। और लगाने के बाद हम अंदर में इसे अच्छे से बैठा लेंगे और इसके बाद हम मोटर को फिट करेंगे। तो मोटर को फिट करने से पहले ये इसका ऊपर का जो कवर है इसे लगाकर हम टाइट कर लेंगे। फ़ैन का ये कवर है, इसे लगाकर हम अच्छे से टाइट कर लेंगे। इसके बाद भी आपको यहाँ पर मिलेगा दो रबड़ का ओरिंग, इसे भी आपको लगा लेना है। दोनों लगा लें ताकि ये मोटर अच्छी तरीक़ा से टाइट हो पाए और कहीं हिले डुले ना।